वेस्ट लेंड मैनेजमेट से हमिरपुर के एक हाइ स्कूल डुगगा ने सेंक्टू स्कूलों को पचारते हुए पुरे परदेश में अपना दवदवा बनाया है जिसके चलते ही छे फरबरी को नई दिली में ग्रीन स्कूल अवार्ड के तहत वेस्ट लेंड मैनेजमेट डुगगा ने सेंक्टू स्कूलों को पचारते हुए पुरे परदेश में अपना दवदवा बनाया है जिसके चलते ही छे फरबरी को नई दिली में ग्रीन स्कूल अवार्ड के तहत बेस्ट लेंड मैनेजमेट अवार्ड से नवासा जाएगा डुगगा स्कूल को स्कूल अवार्ड के लिए देशवर के करीब 1700 स्कूलों ने हिस्सा लिया है और 122 स्कूलों को ग्रीन स्कूल केटागिरी में आए हैं जिसमें 6 केटागिरी में डुगगा स्कूल को अवार्ड दिया जा रहा है ये अवार्ड इंडियन हेवी टीन सेंक्टर में कारेक्रम के दौरान डुगा स्कूल के नैनी हाल भी हिस्सा लेंगे हिमाचल परदीश से किवल 4 स्कूलों को ही इसवार रस्ट स्तर का अवर्ड मिलेगा जिसमें 2 स्कूल सरकारी हैं बेस्ट लेंड मैनेजमेट अवर्ड पाने के लिए डुगा स्कूल में बच्चों के साथ अध्यापकों ने काफी महनत की है और आवर्ड को आविदिन करने से लेकर अब तक स्कूल परिसर को संबारने से लेकर 70 तरह की परजातियों के उपादे लगाए हैं ताकि स्कूल परिसर को परेवण के दिश्टी से सुन्दर बनाया जा सके इसके लिए स्कूल में गटित एको कलब के करीब दो दरजन से ज़धा छत्रों ने अपनी भागेदारी शुनिश्यत की है इको कलब के चात्रों ने बताया कि Best Land Management Award मिलने की सुचना मिलते ही सभी चात्रों में खुशी है प्लास्टिक को इकठा करके हम एक जगा डिस्पोज कर देते हैं और रिसाइकल कर देते हैं वेक बिक में वेक में लाइट साथ था आता है उस दिने हम प्रकार के पहुत हैं और जो क्यारिए कारैं बनाई हुते हैं उन्हें डालने के लिए हमने जो सलने गलने वाला कच्रा है उन्हें अलग डालते हैं और जो रिसाइकल होने वाला कच्रा है उससे हम अलग डालते हैं और रिसाइकल कर देते हैं और मैं गवर्नमेंट हाई स्कूल डुका का चातू हू अलग बॉक्स में टालते हैं और यहां पे हम बहुत सारे पोड़ी लगाते हैं हमारे हैज्ड है तरस स्पूल अबार्ड मिल रहे हैं और हम बहुत से पहुत होड़ी लगाते हैं स्कूल की साफ सुपाय करते हैं। स्टार्ट जो होता था वो एक प्लांटेशन से होता था लगभग स्कूल में जो हैं साठ से सतर प्रजातियां जो हैं वो पौधों की पाए जाती हैं और इस साल हमें बेस्ट लैंड मेनेजमेंट का अवार्ड जो है वो 6 फरवरी को मिलने जा रहा है तो मुझे तो पहले इस बात की बहुत जादी खुशी है कि यह सब कुछ हो रहा है और हमारे जो साथी है एक ग्रूप में जो हैं दस दस बच्चे रखे गए थे उनके एको क्लब मेंबर्स ने बहुत जादा सहयोग किया और जितने भी बच्चे थे उन्होंने बहुत जादी प्लांटेशन की और तो स्कूल का ग्रीन एक हरा आवरन था वो चारों और जादा बढ़ाया गया जहां पर बेस्ट मतलब भूमी थी वहां पर वहां पर भी जादा से जादा प्लांटेशन की गई ताकि उसे भी धंग से प्रिपेर किया जा सके मैं राजकी उच्वी देले डुगा की चात्रा ह हूँ और हमें एक पूर इसमें दिल्ली में अम्मेलेस बैस्ला एमैं confirm का अवर्ड मिलने जा रहा है हमने इसमें ट्रीं consultants के रिख हैं तो कि उलोग ग्हात रखे और हमारे स्कूल में कम से कम साथ ऑसे वत्पेस्स की जो प्लांट्स हो लगाए जाते हैं और हम जैसे अगले महीने हैं प्लास्टिक मैंएजमेंट के उपर एकजीबिश्न लगा जाते हैं और और अन्य गतिवीदियें की जाती है इको कलब इंचार्ज अध्याप का पूलिमा ने बताया कि बेस्ट लेंड मैनेजमेट आवार्ड के लिए पिछले पांच महीनों से काम किया जा रहा था और आज खुशी है कि स्कूल का नाम नेशनल स्तर पर आवार्ड के लिए चेन हुआ है उन्होंने बताया कि नवंबर मा में दिल्ली से आई हुई टीम ने भी नरिक्शन कर बेस्ट लेंड मैनेजमेंट का चाहजा लिया है जो है एक प्रोग्राम है उसके तहत हमें बेस्ट लेंड मैनेजमेंट केटेगरी में हमें आवार्ड मिलने जा रहा है छे फरवरी को इंडियन हैबरिटेंट सेंटर नुदेली में तो इस अवार्ड के तहट 2700 स्कूल जो थे 1700 स्कूल पूरे इंडिया से उन्होंने रेजिस्टेशन करवाया था उसमें से हमारे जो 172 स्कूल है पूरे नेशनल लेवल पे वो ग्रीन स्कूल करेगरी में आए और हमारे हिमाचल से 14 स्कूल जो है वो ग्रीन स्कूल डिकलेर किये गए जीएस्पी ओडिट में उसमें से हमारा जो स्कूल है वो बेस्ट लैंट मेनेजमेंट के लिए गर्मेट हाई स्कूल डुगा के बच्चों को जो है ट्रॉफी मिलेगी इनाम मिलेगा वो चेहनित हुए तो ये 6 फरवरी को दिली में होने जा रहा है सेरिमनी अवोर्ड सेरिमनी क्लाइमीट शेंच अवोर्ड सेरिमनी इसका नाम दिया है उन्होंने इसके लिए हम चेहनित हुए है तो इस ओडित में क्या होता है कि जितनी वीकू कलब की एक्टिविटीज है उनका रिकॉर्ड रखा जाता है और उनका ओनलाइन उनको भरा जाता है पोर्टल के तो ये इस संदर्म में हमें इनाम मिला है स्कूल मुख्या द्यापक मनोज पालसी परिहार ने नेशनल आबोर्ड मिलने पर खुशी जाहिर की और कहा की स्कूल की इको कलब की टीम की मेहनत की वज़़े से सμबव हो पाया है उनोंने बताया की 1700 स्कूलों में बेस्ट लैंड मैनेजमिंट आवोर्ड के लिए स्कूल का चेन हुआ है उनोने बताया की जैब बिबिदा को लेकर स्कूल में बिशीस दियान रखा गया है और कई बरजातियों के पोदों से स्कूल परिसर में रोपा गया है हमको इस बात की बहुत ज़्यादा खुछी है कि हमारे स्कूल का चुनाब हुआ है मैं इस मौके पर आपको ये भी बताना चाहरा हूँ कि उस लिस्ट में केवल दो ही सरकारी स्कूल है लग भग 17 स्कूलों की ये रिपोर्ट थी उस में से हमारा स्कूल जो है वो चैनित हुआ है और डेस्ट लेंड मैनेजमेंट के उपर जो है हमारे को जो है ट्रॉफी मिलने जा रही है दिल्ली में उसके लिए हम जूरी का जो सेंटर फार साइंस एंड एन्वाइनमेंट है उनका बहुत बहुत धन्यवाद करते है कि जो जैब भी बित्ता होती है मनस्पतियों के अलग लग स्पीसीज है वो हमारे स्कूल में सबसे ज़्यादा इस चीज़ का ध्यान रखा गया है हमारे स्कूल में जो लैंड की जो मैनेजमेंट है उसमें तरह तरह के पौधे लगाए हुए है फूलों के पौधे हैं खुश्बुदार पौधे हैं जो देखने में बहुत अच्छे लगते हैं और ना मिंटर प्राण्स हैं वो हमारे स्कूल में काफी मात्रा में लगाए गए हैं और हमारे स्कूल की जो टीम है ऐस्पेशली हमारे जो ईको कलब के इन्चार्ज हैं पौर्य मां जी उनको credit जाता है सारी चीज के लिए ये पूरी जो maintenance है वो हमारी स्कूल के बच्चे करते हैं